नमस्कार, BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। आइए एक नजर डालते हैं खबरों की ओर। कोविड वैक्सीनेशन का जायजा लेने के लिए केजीएमयू पहुँचे डीएम। आज वैक्सीनेशन के पहले चरण का तीसरा दिन, 28 और 29 लगातार दो दिन हो रहा है वैक्सीनेशन। लखनऊ में 116 बूथ सेशन प्लान है, जिसमें 100 शहरी और 16 ग्रामीण क्षेत्र में है। राजधानी में सबसे बड़ा वैक्सीनेशन केंद्र केजीएमयू है, जिसमें 15 बूथ है। हर बूथ पर 125 लोगों का लगाया जाएगा वैक्सीन। टॉप 3 वैक्सीनेशन बूथ को सम्मानित किया जाएगा। दुधवा टाइगर रिजर्व वन्य जीवों के कब्रगाह बनता जा रहा है, जिसमें जहां बाघ और गेंडे का शव मिलने से वन विभाग में हड़कंप मचा हुआ था। देखा जाए तो लखीमपुर खीरी में कुछ समय के अंतराल में लगातार बाघों के शव के मिलने का सिलसिला जारी है। जहां एक तरफ दुधवा टाइगर रिजर्व में बाघों की संख्या में इजाफा देखने को मिला है, वहीं दूसरी तरफ बाघों को हो रही असामाजिक मौत से पार्क प्रशासन के वन्यजीव की सुरक्षा के दावों की पोल खुलती नजर आ रही है। ताज़ा मामला कोल रेंज के सिकंदरापुर बीट का है, जहां एक 8 माह के शावक का शव गन्ने के खेत से बरामद हुआ है। शव पड़े होने की सूचना मिलने पर मौके पर पहुँची वन विभाग की टीम ने शव को कब्जे में लेते हुए पोस्टमार्टम के लिए आईवीआरआई बरेली भेज दिया गया है। साथ ही पूरे मामले में हर पहलू पर वन विभाग द्वारा जांच की जा रही है। प्रथम दृष्टया शावक के शरीर पर चोट के निशान नहीं पाए गए हैं, जिसके चलते वन विभाग के अधिकारियों ने पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही मौत के कारण का पता लगाने की बात कही है।
हमको सूचना मिली, हम जंगल से आए तो हमको सूचना मिली कि गेहूँ के खेत में टाइगर घूम रहा है। तो हम चाय जंगल से आए, चाय चाय पीने जा रहे थे, तो हम कहे कि चाय रखो, चाय छोड़ो, अपना ये धंधा देखो। तो हम वहाँ से आए तो यहाँ और कुछ नहीं, हम के कहाँ गेहूँ है, तो कुछ लोगों ने बताया कि सुगन्ने में है। तो हम यहाँ आए तो सब लोग देख देख के जा रहे थे।
अभी देखिए, पोस्टमार्टम के लिए जो है शावक का शव हम लोगों ने आईवीआरआई बरेली में भेजा है। ये सिकंदरपुर बीट के पहाड़पुर गांव में जो है गन्ने के खेत में ये शावक का शव मिला था। सात आठ माह का शावक है। प्रथम दृष्टया ऊपर से शरीर पर चोट के कोई निशान नहीं है इस तरह का जिससे कि मौत का कुछ कारण पता चले। तो पोस्टमार्टम के बाद ही एक्चुअल कारण पता चलेगा, क्योंकि वो शावक था, हो सकता है माँ से बिछुड़ गया हो। जंगल से दूरी भी मतलब दो तीन डायरेक्शन में उस जगह से जो है जंगल हमारा तीन किलोमीटर चार किलोमीटर के अंतराल पे है, तो भटक के हो सकता है वहाँ आ गया हो।
BCN NEWS के लिए लखीमपुर खीरी से फारूक हुसैन की रिपोर्ट। यूपी स्थापना दिवस पर कानपुर प्रशासन ने खबर से बौखलाए प्रशासन ने पत्रकारों के खिलाफ मामला दर्ज करा दिया, जिससे गुस्साए कासगंज ग्रामीण पत्रकार एसोसिएशन ने कलेक्ट्रेट कार्यालय पर कानपुर प्रशासन के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया। साथ ही जिलाधिकारी चंद्रप्रकाश सिंह के माध्यम से राज्यपाल को ज्ञापन भेजकर एफआईआर को खत्म कराने की मांग की।
ग्रामीण पत्रकार एसोसिएशन के जिलाध्यक्ष संजीव कुमार उर्फ बॉबी ठाकुर के नेतृत्व में दर्जनों पत्रकार कासगंज कलेक्ट्रेट कार्यालय पर पहुँचे, जहाँ पत्रकार एकता जिंदाबाद कानपुर प्रशासन मुर्दाबाद के नारे लगाए गए। इसके उपरांत पत्रकारों ने राज्यपाल को संबोधित ज्ञापन जिलाधिकारी चंद्र प्रकाश सिंह को सौंपा। इस दौरान पत्रकार गुड्डू यादव ने बताया कि बड़ी विडंबना की बात है, पत्रकारों को चौथा स्तंभ का दर्जा तो दिया जाता है, किंतु सच्चाई प्रसारित करने पर झूठे मुकदमे दर्ज कराए जाते हैं। ताज़ा मामला यूपी के स्थापना दिवस पर कानपुर में सामने आया, जहां कड़कड़ाती ठंड में अर्धनग्न अवस्था में बच्चे कपकपाते हुए योगा कर रहे थे। इसकी खबर कवरेज करने के बाद निजी चैनल पर चला दी थी। खबर प्रकाशित के बाद बीएस कानपुर ने गलत झूठा और पत्रकारों की आवाज दबाने के लिए निजी चैनल के पत्रकारों पर मुकदमा दर्ज करा दिया।
उन्होंने सच्चाई दिखाने पर वहाँ के प्रशासन ने इस मीडिया की आवाज़ को दबाने के लिए उनको मुकदमा दर्ज कराया, जबकि योगी सरकार का साफ कहना है कि पत्रकारों पर कोई मुकदमा दर्ज होगा बगैर जांच के नहीं होगा। आखिरकार सरकार चाहती क्या है? पत्रकारों के साथ लगातार उत्पीड़न हो रहे हैं, उनकी हत्याएं हो रही हैं, लेकिन उनको कोई भी प्रोडक्ट नहीं दिया जा रहा है, न उनकी कोई सुरक्षा है। सच्चाई दिखाना अगर अपराध है तो हम सच्चाई दिखाएंगे और हम ये उम्मीद करते हैं कि सारे जिले के अधिकारी जो है वो हमारी सच्चाई को देखें और सच्चाई है उसके लिए हम अगर सच्चाई को दबाना प्रयास किया गया तो पत्रकार जो भी यूनियन है हमारी पूरे उत्तर प्रदेश पूरे भारत में ऐसे धरना प्रदर्शन कराएंगे, इससे सरकार हिल जाएगी।
प्रदर्शनकारी पत्रकार शिव प्रताप सोलंकी ने कानपुर के तानाशाह प्रशासन के खिलाफ कहा कि पत्रकारों के साथ उत्पीड़न और शोषण किया जा रहा है, उनकी सच्चाई को दबाने का प्रयास किया जा रहा है। सच्चाई उजागर करने पर मुकदमा दर्ज कर दिया जाता है। अगर कानपुर प्रशासन द्वारा कराए गए पत्रकारों पर मुकदमा वापस नहीं लिया गया तो ग्रामीण पत्रकार सड़कों पर उतरकर प्रदर्शन करेंगे, जिसकी जिम्मेदारी शासन प्रशासन की होगी।
लो, लोकतंत्र को चौथा स्तंभ कहा जाता है, लेकिन शासन प्रशासन द्वारा इनकी आवाज़ को लगातार दबाने का प्रयास किया गया है। ऐसा ही एक मामला कानपुर में एक निजी पत्रकार के साथ हुआ है। जिस दिन उत्तर प्रदेश में स्थापना दिवस मनाया जा रहा था, उस दिन बीएसए साहब ने जो लोग योगा कर रहे थे, बच्चे अपने नग्न अवस्था, वो अंडरवियर और बनियानी में थे, कपड़े उतरे हुए थे, ठंड में बच्चे बुरी तरह से कपकपा रहे थे, उनकी खबर प्रकाशित कर दी गई। उसकी एवज में बीएसए साहब ने उन पत्रकार पर मुकदमा दर्ज कर, करा दिया गया। इस संदर्भ में आज हमारे ग्रामीण पत्रकार एसोसिएशन के जिला अध्यक्ष संजीव कुमार बॉबी ठाकुर के नेतृत्व में जिलाधिकारी को एक ज्ञापन राज्यपाल को संबोधित भेजा गया है और उन मांग की गई है ये मुकदमा तत्काल वापस किया जाए। अगर ये मुकदमा वापस नहीं किया जाता है तो पूरा उत्तर प्रदेश पत्रकार जगत आंदोलन करने को बाध्य होगा, जिसकी जिम्मेदारी शासन प्रशासन की होगी। कानपुर।
BCN news की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।